अस्सलामुअलैकुम, welcome to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे स्ट्रीट स्टाइल में सबको पसंद आने वाली बहुत ही फेमस ragda chaat की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने 200 ग्राम सफ़ेद चना तीन घंटे पहले पानी में भिगो लिया था। अब हम इसको प्रेशर कुकर में डालेंगे उबलने के लिए। एक गिलास पानी डालेंगे। आप चाहे तो ओवरनाइट भी भिगा सकते हैं। अब हम इसमें तीन मीडियम साइज़ के आलू डालेंगे उबलने के लिए। वन टीस्पून नमक डालेंगे, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे और इसको पाँच सीटी लगाकर गला लेंगे। ये देखिए, चने और आलू अच्छी तरह से उबल चुके हैं। अब हम बनाना शुरू करते हैं। पैन गरम होने के बाद इसमें हम दो टेबलस्पून ऑयल डालेंगे, वन टीस्पून ज़ीरा डालेंगे। ज़ीरे को हम ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, बस थोड़ा सौटे करेंगे। ये एक मीडियम साइज़ की प्याज को मैंने मिक्सर में डालकर पेस्ट बना ली हूँ। आप चाहे तो चॉप करके भी डाल सकते हैं। अब हम इसको दो से तीन मिनट तक तेल में अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। ये दो मैं मीडियम साइज़ के टमाटर को मिक्सर में डालकर इस तरह से पेस्ट बना ली हूँ। अब हम तेल में दो से तीन मिनट तक इसको भी अच्छे से भून लेंगे। अब हम यहाँ पर वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। नमक और मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अब हम कवर करके दो मिनट तक लो फ्लेम पर पकाएंगे। ये देखिए मसाले अच्छी तरह से भुन चुके हैं। फिर से एक मरतबा अच्छी तरह से मिक्स करके अब हम इसमें उबले हुए चने ऐड करेंगे। अब हम इसमें उबले हुए चने डालेंगे। चनों को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दो से तीन मिनट इसी तरह से फिराते रखेंगे हाई फ्लेम पर। यहाँ पर अब हम बॉईल किए हुए आलू डालेंगे। उसको हम पूरी तरह से मैश नहीं करेंगे, बड़े-बड़े टुकड़े इसी तरह रखेंगे। एक कटोरी गाढ़ा इमली का खट्टा डालेंगे। हाई फ्लेम पर इसी तरह से फिराते हुए पकाएंगे।
अब हम इसमें वन टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे, वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम कवर करके लो फ्लेम पर रखकर पकाएंगे दो मिनट तक। ये देखिए दो मिनट हो चुके हैं, तेल भी ऊपर आ चुका है। फिर से एक मरतबा अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए हमारा Ragda chaat रेडी हो चुका है। अब हम इसको सर्व करेंगे। थोड़े से चॉप ऑनियन डालेंगे, थोड़े से कटे हुए टमाटर, थोड़ा सा फ्रेश हरा धनिया डालेंगे। अब हम इस पर डालेंगे थोड़ा सा दही, थोड़े से सेब डालेंगे, अनार के दाने डालेंगे। बहुत ही ख़तरनाक और जायक़ेदार Ragda chaat तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।